गुंडे पुकारते हैं अखिलेश आइए, गुंडा राज गुंडा राज।
हम उनको हटाएंगे, हम उनको हटाएंगे, यूपी में फिर से हम अपना झंडा लहराएंगे।
उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव की रणभेरी बज चुकी है। पक्ष विपक्ष जनता के बीच चुनावी प्रचार में जुट गए हैं। रैलियां, जनसभाएं, नुक्कड़ सभाएं और मतदाताओं की चौखट तक सियासी चेहरे पहुंच रहे हैं। लेकिन इसी बीच भाजपा और सपा में गाने के माफत जंग शुरू हो गई है। सोशल मीडिया के जरिए भाजपाई खेमे ने अखिलेश यादव पर गाना बनाकर तंज कैसा है, तो वहीं भैया अखिलेश के सपाई कुनबे ने भी पलटवार कर दिया है। दरअसल पिछले 2014 के लोकसभा चुनाव से देश और उत्तर प्रदेश में भाजपा ने एक नई तरह की चुनावी जंग शुरू की। वोटरों को रिझाने और विपक्ष को मात देने के लिए सोशल मीडिया का जमकर उपयोग हुआ, जो कि हर चुनाव में भाजपा के लिए मुफीद भी साबित हुआ। हर हर मोदी घर घर मोदी से लेकर जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे तक के सियासी गाने ने भाजपा को सत्ता दिलाने में अहम रोल निभाया। लेकिन इस बार के निकाय चुनाव में तरीका तो वही है, लेकिन जंग कुछ ज्यादा ही निजी स्तर पर छिड़ गई है। भाजपाई खेमे ने जो इस बार गाना बनाया है, उसने सपाई खेमे में हलचल मचा दी है और उसने भी पलटवार कर दिया है। आइए पहले आपको सुनाते हैं दोनों पार्टियों का गाना।
जनता को सताए हैं, हम उनको हटाएंगे, यूपी में फिर से हम अपना झंडा लहराएंगे।
गुंडे पुकारते हैं अखिलेश आइए, एक बार फिर से आके टोटी चुराइए,
भाजपा को हटाएंगे, महंगाई भगाएंगे।
हिंदुओं का फिर से पलायन कराइए। गुंडे पुकारते हैं अखिलेश आइए।
बहरहाल भाजपा और सपा ने इस तरह का सियासी गाना पेश करके भले ही एक दूसरे पर तंज कसा हो, लेकिन जनता इन गानों को देख और सुनकर जमकर एंजॉय कर रही है। ब्यूरो चीफ दिवाकर त्रिपाठी की रिपोर्ट।